C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है पाठ छह, Upniveshvad और शहर, पृष्ठ संख्या चौसठ, एक शाही राजधानी की कहानी। औपनिवेशिक शासन में शहरों का क्या हुआ? आप देख चुके हैं कि ब्रिटिश सत्ता की स्थापना के बाद गांवों का जीवन किस तरह बदल गया था। इसी समय शहरों में क्या हो रहा था? इसका जवाब इस बात पर निर्भर करता है कि हम किस तरह के कस्बे या शहर की चर्चा करते हैं। मदुरई जैसे मंदिरों के शहर का इतिहास, ढाका जैसे उत्पादन शहरों या सूरत जैसे बंदरगाह या एक साथ कई तरह के काम करने वाले कस्बों से बिल्कुल अलग मिलेगा। पश्चिमी विश्व के ज्यादातर भागों में आधुनिक शहर औद्योगिकीकरण के साथ सामने आए थे। ब्रिटेन में लीड्स और मैनचेस्टर जैसे औद्योगिक शहर 19वीं और 20वीं शताब्दी में तेजी से फैले, क्योंकि बहुत सारे लोग नौकरी, मकान और अन्य सुविधाओं की उम्मीद में इन शहरों की तरफ आ रहे थे। लेकिन 19वीं सदी में भारतीय शहर पश्चिम यूरोप के शहरों की तरह तेजी से नहीं फैले। ऐसा क्यों हुआ? इस पृष्ठ पर चित्र है चित्र एक। इसमें है मछलीपट्टनम का एक दृश्य 1672। मछलीपट्टनम 17वीं शताब्दी में एक महत्वपूर्ण बंदरगाह के रूप में विकसित हुआ। 18वीं सदी के आखिर में जब Vyaapar बंबई, मद्रास और कलकत्ता के नए ब्रिटिश बंदरगाहों पर केंद्रित होने लगा तो उसका महत्व घटता गया। पृष्ठ संख्या पैंसठ। 18वीं सदी के आखिर में कलकत्ता, बंबई और मद्रास का महत्व प्रेसिडेंसी शहरों के रूप में तेजी से बढ़ रहा था। ये शहर भारत में ब्रिटिश सत्ता के केंद्र बन गए थे। उसी समय बहुत सारे दूसरे शहर कमजोर पड़ते जा रहे थे। खास चीजों के उत्पादन वाले बहुत सारे शहर इसलिए पिछड़ने लगे क्योंकि वहां जो चीजें बनती थीं उनकी मांग घट गई थी। जब Vyaapar नए इलाकों में केंद्रित होने लगा तो पुराने व्यापारिक केंद्र और बंदरगाह पहली वाली स्थिति में नहीं रहे। इसी प्रकार जब अंग्रेजों ने स्थानीय राजाओं को हरा दिया और शासन के नए केंद्र पैदा हुए तो क्षेत्रीय सत्ता के पुराने केंद्र भी ढह गए। इस प्रक्रिया को अक्सर शहरीकरण कहा जाता है। मछलीपट्टनम, सूरत और श्रीरंगपट्टनम जैसे शहरों का 19वीं सदी में काफी ज्यादा शहरीकरण हुआ।
बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में केवल 11 प्रतिशत लोग शहरों में रहते थे। प्रेसिडेंसी, शासन की सुविधा के लिहाज से औपनिवेशिक भारत को तीन प्रेसिडेंसी अर्थात बंबई, मद्रास और बंगाल में बांट दिया गया था। ये तीनों प्रेसिडेंसी सूरत, मद्रास और कलकत्ता में स्थित ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रियों अर्थात व्यापारिक चौकियों को ध्यान में रखकर बनाई गई थीं। शहरीकरण, ऐसी प्रक्रिया जिसमें अधिक से अधिक लोग शहरों और कस्बों में जाकर रहने लगते हैं। इस पृष्ठ पर है चित्र दो। इसमें है 18वीं सदी में बंबई का बंदरगाह। जब ईस्ट इंडिया कंपनी पश्चिमी भारत में बंबई को मुख्य बंदरगाह के रूप में इस्तेमाल करने लगी तो बंबई शहर फैलने लगा। ऐतिहासिक शाही शहर दिल्ली 19वीं सदी में एक धूल भरा छोटा सा कस्बा बनकर रह गया था, परंतु 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद इसमें दोबारा जान आ गई। आइए दिल्ली की कहानी को सुनकर समझें कि औपनिवेशिक शासन के दौरान यहां क्या चल रहा था। नई दिल्ली से पहले और कितनी दिल्लियां थीं? आप दिल्ली को आधुनिक भारत की राजधानी के रूप में देखते हैं। क्या आपको मालूम है कि यह शहर एक हजार साल से भी ज्यादा समय तक राजधानी रह चुका है? इस दौरान इसमें छोटे-मोटे अंतराल भी आते रहे हैं। यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग 60 वर्ग मील के छोटे से क्षेत्रफल में कम से कम 14 राजधानियां अलग-अलग समय पर बसाई गईं। आधुनिक नगर राज्य दिल्ली में घूमने पर इन सारी राजधानियों के अवशेष देखे जा सकते हैं। इनमें 12वीं से 17वीं शताब्दी के बीच बसाए गए राजधानी शहर सबसे महत्वपूर्ण थे। पृष्ठ संख्या छियासठ। इस पृष्ठ पर है चित्र तीन। यह है 19वीं सदी के मध्य में शाहजहानाबाद की एक तस्वीर। द इलस्ट्रेटेड लंदन न्यूज, 16 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन। चित्र में बाईं ओर आप लाल किला देख सकते हैं। शहर को घेरने वाली दीवारों को ध्यान से देखें। बीचों बीच चांदनी चौक का मुख्य रास्ता दिखाई दे रहा है। देखिए कि यमुना नदी लाल किले से सटकर बह रही है। अब इसका रास्ता कुछ बदल गया है। जहां नाव किनारे की तरफ बढ़ रही है उसे अब दरियागंज कहा जाता है। दरिया का मतलब नदी और गंज का मतलब बाजार। इन सारी राजधानियों में सबसे शानदार राजधानी शाहजहां ने बसाई थी। शाहजहानाबाद की स्थापना सोलह सौ उनतालीस में शुरू हुई। इसके भीतर एक किला महल और बगल में सटा शहर था। लाल पत्थर से बने लाल किले में महल परिसर बनाया गया था।
इसके पश्चिम की ओर चौदह दरवाजों वाला पुराना शहर था। चांदनी चौक और फैज बाजार की मुख्य सड़कें इतनी चौड़ी थीं कि वहाँ से शाही यात्राएँ आसानी से निकल सकती थीं। चांदनी चौक के बीचों बीच नहर थी। घने मोहल्लों और दर्जनों बाजारों से घिरी जामा मस्जिद भारत की सबसे विशाल और भव्य मस्जिदों में से एक थी। उस समय पूरे शहर में इस मस्जिद से ऊँचा कोई स्थान नहीं था। शाहजहां के समय दिल्ली सूफी संस्कृति का भी एक अहम केंद्र हुआ करती थी। यहाँ कई दरगाह, खानकाह और ईदगाह थीं। बड़े बड़े चौराहों, टेढ़ी मेढ़ी गलियों, खामोश कुलदे सेक और जलधाराओं पर दिल्ली वालों को नाज था। शायद इसीलिए मीर तकी मीर ने कहा था, दिल्ली की सड़कें महज सड़कें नहीं हैं, वो तो किसी चित्रकार की एल्बम के पन्ने हैं। खानकाह, यात्रियों के लिए विश्राम घर और ऐसा स्थान जहाँ लोग आध्यात्मिक मामलों पर चर्चा करते हैं, संतों का आशीर्वाद लेते हैं या नृत्य संगीत कार्यक्रमों का आनंद लेते हैं। ईदगाह, मुसलमानों का खुला प्रार्थना स्थल जहाँ सार्वजनिक प्रार्थना और त्योहार होते हैं। कुल दे सेक, ऐसा रास्ता जो एक जगह जाकर बंद हो जाता है। दरगाह, सूफी संत का मकबरा, पृष्ठ संख्या सड़सठ। लेकिन यह भी आदर्श शहर नहीं था। इसके ऐशो आराम भी सिर्फ़ कुछ लोगों के हिस्से में आते थे। अमीर और गरीब के बीच फासला बहुत गहरा था। हवेलियों के बीच गरीबों के असंख्य कच्चे मकान होते थे। शायरी और नृत्य संगीत की रंग बिरंगी दुनिया आमतौर पर सिर्फ़ मर्दों के मनोरंजन का साधन थी। त्योहारों और जलसे जलूसों में जब तब टकराव भी फूट पड़ते थे, सो अलग। इस पृष्ठ पर चित्र है चित्र चार। ये सत्रह में टॉमस डैनियल द्वारा बनाया गया चित्र है। इसमें है दिल्ली स्थित जामा मस्जिद का पूर्वी दरवाज़ा। मीनारों और पूरे गुंबदों वाली ये भारत की पहली मस्जिद है। इसी पृष्ठ पर है चित्र पाँच। ये है दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया की दरगाह। स्रोत एक। दिल्ली, जो एक शहर था, आलम में इंतखाब। सत्रह तक दिल्ली नादिर शाह के हाथों तबाही और लूट खसोट का सामना कर चुकी थी। शहर के पतन पर दुख भरे लहजे में 18वीं सदी के उर्दू शायर मीर तकी मीर कहते हैं, दिल्ली जो एक शहर था, आलम इंतखाब, हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दयार के। मैं उसी उजड़ी हुई दिल्ली का रहने वाला हूँ, जो एक जमाने में दुनिया का सबसे भव्य शहर थी। नई दिल्ली का निर्माण। 1803 में अंग्रेज़ों ने मराठों को हराकर दिल्ली पर नियंत्रण हासिल कर लिया था। क्योंकि ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता थी, इसलिए मुगल बादशाह को लाल किले के महल में रहने की छूट मिली हुई थी। आज हमारे सामने जो आधुनिक शहर दिखाई देता है, ये 1911 में तब बनना शुरू हुआ, जब दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बन गई। पृष्ठ संख्या अड़सठ। एक अतीत का ध्वंस। अठारह से पहले दिल्ली के हालात दूसरे औपनिवेशिक शहरों से काफ़ी अलग थे। मद्रास, बंबई या कलकत्ता में भारतीयों और अंग्रेज़ों की बस्तियाँ अलग-अलग होती थीं। भारतीय लोग काले इलाकों में और अंग्रेज़ लोग सुसज्जित गोरे इलाकों में रहते थे। दिल्ली में ऐसा नहीं था। खासतौर से 19वीं सदी के पूर्वार्ध में दिल्ली के अंग्रेज़ भी पुराना शहर के भीतर अमीर हिंदुस्तानियों के साथ ही रहा करते थे। वो भी उर्दू, फारसी संस्कृति व शायरी का मज़ा लेते थे और स्थानीय त्योहारों में हिस्सेदारी करते थे। 1824 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई, जिसकी शुरुआत 18वीं सदी में मदरसे के रूप में हुई थी। इस संस्था ने विज्ञान और मानव शास्त्र के क्षेत्र में एक नए युग का सूत्रपात कर दिया। यहाँ मुख्य रूप से उर्दू भाषा में काम होता था। बहुत सारे लोग 1830 से अठारह की अवधि को दिल्ली पुनर्जागरण काल बताते हैं। गुलफरोशां, फूलों का त्योहार, पुनर्जागरण, इसका शाब्दिक अर्थ होता है कला और ज्ञान का पुनर्जन्म। यह शब्द ऐसे दौर के लिए इस्तेमाल होता है जब बहुत बड़े पैमाने पर रचनात्मक गतिविधियाँ होती हैं। अठारह के बाद यह सब कुछ बदल गया। उस साल हुए विद्रोह के दौरान विद्रोहियों ने बहादुर शाह ज़फ़र को विद्रोह का नेतृत्व संभालने के लिए मजबूर कर दिया। चार महीने तक दिल्ली विद्रोहियों के नियंत्रण में रही। जब अंग्रेज़ों ने शहर पर दोबारा नियंत्रण हासिल किया तो वो बदले और लूटपाट की मुहिम पर निकल पड़े। प्रसिद्ध शायर गालिब उदास मन से इन घटनाओं को देख रहे थे। अठारह में दिल्ली की तबाही को उन्होंने इन शब्दों में व्यक्त किया।
जब गुस्साए शेर, यानी अंग्रेज़, शहर में दाखिल हुए तो उन्होंने बेसहारों को मारा, घर जला डाले। न जाने कितने औरत मर्द, आम और खास, तीन दरवाजों से दिल्ली से भाग खड़े हुए और उन्होंने छोटे छोटे समुदायों तथा शहर के बाहर मकबरों में पनाह ली। अगली बगावतों को रोकने के लिए अंग्रेज़ों ने बहादुर शाह ज़फ़र को देश से निकाल दिया। अंग्रेज़ों ने उन्हें बर्मा, जिसे अब म्यांमार कहते हैं, वहाँ भेज दिया। उनका दरबार बंद कर दिया, कई महल गिरा दिए, बागों को बंद कर दिया और उनकी जगह अपने सैनिकों के लिए बैरकें बना दी। इस पृष्ठ पर है चित्र छह। इसमें ब्रिटिश टुकड़ियाँ दिल्ली की सड़कों पर विद्रोहियों का कत्ले आम करके बदला ले रही हैं। स्रोत दो। कभी इस नाम का भी एक शहर हुआ है। दिल्ली में आ रहे बदलावों पर गालिब गहरे तौर पर दुखी थे। उन्होंने दिल्ली के अतीत पर लिखा था, क्या लिखूं? दिल्ली की ज़िंदगी तो किले, चांदनी चौक, यमुना के पुल पर जमने वाले चौकड़ियों और सालाना गुलफरोशा से धड़कती है। जब ये सारी चीज़ें ही यहाँ नहीं हैं तो दिल्ली ज़िंदा कैसे रह सकती है? हाँ, हिंदुस्तान में कभी इस नाम का भी शहर हुआ तो ज़रूर है। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। अंग्रेज़ दिल्ली के मुगल अतीत को पूरी तरह भुला देना चाहते थे। किले के इर्द गिर्द का सारा इलाका साफ़ कर दिया गया। वहाँ के बाग, मैदान और मस्जिदें नष्ट कर दिए गए। उन्होंने मंदिरों को नहीं तोड़ा। अंग्रेज़ आसपास के इलाके को सुरक्षित करना चाहते थे। खासतौर से मस्जिदों को या तो नष्ट कर दिया गया या उन्हें अन्य कामों के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। मिसाल के तौर पर जीनत अल मस्जिद को एक बेकरी में तब्दील कर दिया गया। जामा मस्जिद में पाँच साल तक किसी को नमाज़ की इजाज़त नहीं मिली। शहर का एक तिहाई हिस्सा ढहा दिया गया। नहरों को पाटकर समतल कर दिया गया। इस पृष्ठ पर है चित्र सात। यह है जामा मस्जिद से फेलिस बिएतो द्वारा लिया गया फ़ोटो। अठारह सौ अट्ठावन उनसठ। मस्जिद के चारों तरफ़ बनी इमारतों को देखें। अठारह सौ सत्तावन की Bagawat के बाद उन्हें साफ़ कर दिया गया था। रेलवे की स्थापना करने और शहर को चार दीवारी के बाहर फैलाने के लिए 1870 के दशक में शाहजहानाबाद की पश्चिमी दीवारों को तोड़ दिया गया। अब अंग्रेज़ उत्तर की तरफ़ विकसित हुए विशाल सिविल लाइंस इलाके में रहने लगे। अब वो पुराने शहर में भारतीयों के साथ नहीं रहते थे। दिल्ली कॉलेज को एक स्कूल बना दिया गया और 1877 में उसे बंद कर दिया गया। इसी पृष्ठ पर है चित्र आठ। यह है आसपास की इमारतों को गिरा देने के बाद जामा मस्जिद का दृश्य।
गतिविधि, चित्र सात और आठ की तुलना करें। इन चित्रों में जो फ़र्क दिखाई देता है, उससे यहाँ रहने वाले लोगों पर क्या असर पड़े होंगे? पृष्ठ संख्या सत्तर। एक नई राजधानी की योजना। अंग्रेज़ों को दिल्ली के सांकेतिक महत्व का अच्छी तरह पता था। लिहाजा अठारह की Bagawat के बाद उन्होंने यहाँ बहुत सारे शानदार आयोजन किए। 1877 में वायसरॉय लिटन ने रानी विक्टोरिया को भारत की मलिका घोषित करने के लिए एक दरबार का आयोजन किया। वैसे तो ब्रिटिश भारत की राजधानी अभी भी कलकत्ता ही थी, लेकिन इस विशाल दरबार का आयोजन दिल्ली में किया गया। इसकी क्या वजह रही होगी? विद्रोह के दौरान अंग्रेज़ों ने यह समझ लिया था कि लोगों की नज़र में मुगल बादशाह का महत्व अभी भी बना हुआ है और वो उसे ही अपना मुखिया मानते हैं। लिहाजा ब्रिटिश सत्ता का मुगल बादशाहों और अठारह के बागियों के मुख्य केंद्र में पूरी तड़क भड़क के साथ प्रदर्शन किया गया। 1911 में जब जॉर्ज पंचम को इंग्लैंड का राजा बनाया गया तो इस मौके पर दिल्ली में एक और दरबार का आयोजन हुआ। कलकत्ता की बजाय दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने के फैसले का भी इसी दरबार में ऐलान किया गया। इस पृष्ठ पर है चित्र नौ। इसमें है जॉर्ज पंचम का राज्याभिषेक यानी कोरोनेशन दरबार 12 दिसंबर 1911। इस दरबार में एक लाख से ज़्यादा भारतीय राजा महाराजा, अंग्रेज़ अफसर और सिपाही जमा हुए थे। तत्कालीन शहर के दक्षिण में रायसीना पहाड़ी पर 10 वर्ग मील के इलाके में नई दिल्ली का निर्माण किया गया। एडवर्ड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर नाम के दो वास्तुकारों को नई दिल्ली और उसकी इमारतों का डिज़ाइन तैयार करने का जिम्मा सौंपा गया। नई दिल्ली स्थित सरकारी परिसर में दो मील का चौड़ा रास्ता वायसरॉय के महल, जो कि अब राष्ट्रपति भवन है, वहाँ तक जाने वाला किंग्सवे, जो कि अब राजपथ के नाम से जाना जाता है, और उसके दोनों तरफ़ सचिवालय की इमारतें बनाई गईं। इन सरकारी इमारतों की बनावट में भारत के शाही इतिहास के अलग-अलग दौर की झलक दिखाई देती है। फिर भी इसका रूप मोटे तौर पर क्लासिक यूनान पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व का दिखाई देता है। उदाहरण के लिए वायसरॉय पैलेस का केंद्रीय गुंबद सांची में बने बौद्ध स्तूप की बनावट पर आधारित था। लाल भुरभुरे पत्थर और नक्काशीदार जालियों की प्रेरणा मुगल वास्तुशिल्पी से ली गई थी। लेकिन नई इमारतों में ब्रिटिश प्रभुत्व की झलक भी ज़रूरी थी। इसीलिए वास्तुकारों ने इस बात का ख्याल रखा कि वायसरॉय का महल शाहजहां की जामा मस्जिद से भी ऊँचा हो।
इस पृष्ठ पर है चित्र दस। इसमें है रायसीना पहाड़ी के ऊपर स्थित वायसरीगल पैलेस, जो कि अब राष्ट्रपति भवन है। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। ये काम कैसे किया जा सकता था? नई दिल्ली के निर्माण में लगभग 20 साल लगे। इरादा एक ऐसा शहर बनाने का था जो शाहजहानाबाद के मुकाबले बिल्कुल अलग हो। उसमें भीड़ भरे मोहल्लों और सकरी गलियों के लिए कोई जगह नहीं थी। नई दिल्ली में चौड़ी, सीधी सड़कों और विशाल परिसरों के बीच बड़ी बड़ी इमारतों की Kalpana की गई थी। पुरानी दिल्ली में अफरा तफरी दिखाई देती थी। नया शहर स्वच्छ और स्वस्थ दिखाई पड़ता था। अंग्रेज़ों को भीड़ भरे इलाके गंदे और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बीमारियों का स्रोत दिखाई देते थे। इसीलिए नई दिल्ली में बेहतर जलापूर्ति, गंदगी के निकास और नालियों की पूरी व्यवस्था तैयार की गई। उसे ज़्यादा हरा भरा बनाया गया। वहाँ पेड़ और बड़े बड़े पार्क बनाए गए ताकि लगातार ताज़ा हवा और ऑक्सीजन मिलती रहे। स्रोत तीन, नई दिल्ली की Kalpana. दिल्ली को राजधानी के रूप में चुनने के पीछे वायसरॉय हार्डिंग ने यह वजह बताई थी। यह बदलाव भारत के लोगों की Kalpana के अनुरूप होगा और सभी लोग भारत में ब्रिटिश शासन को बनाए रखने के अदम्य संकल्प के रूप में इसकी सराहना करेंगे। वास्तुकार हर्बर्ट बेकर की राय में नई राजधानी अच्छे शासन और एकजुटता का पाषाण प्रतीक होनी चाहिए, जो ब्रिटिश शासन के तहत भारत के इतिहास में एक नई बात है। भारत में ब्रिटिश शासन केवल शासन और संस्कृति की एक परत भर नहीं है, ये एक पनपती हुई नई सभ्यता है। इसमें पूर्व और पश्चिम के श्रेष्ठ तत्वों का मिश्रण है। दिल्ली के वास्तुशिल्प में इस महान तथ्य की झलक मिलनी चाहिए। 2 अक्टूबर 1912। गतिविधि। Kalpana कीजिए कि आप राष्ट्रपति भवन की ओर देखते हुए रायसीना हिल की ओर बढ़ रहे हैं। क्या बेकर की तरह आपको भी ऐसा लगता है कि इस इमारत की ओर देखने से भव्यता और ब्रिटिश सत्ता की ताकत का बोध होता है? गतिविधि। क्या आप इस अध्याय में ऐसे दो उदाहरण ढूंढ सकते हैं जिनसे पता चलता है कि राजधानी की छवि के बारे में कोई भिन्न तरह की सोच भी मौजूद थी? पृष्ठ बहत्तर, विभाजन के समय जीवन। 1947 में भारत के विभाजन से नई सीमा के दोनों तरफ़ आबादी बड़ी तादाद में विस्थापित हुई। इसका नतीजा यह हुआ कि दिल्ली की आबादी बढ़ गई, रोज़गार बदल गए और शहर की संस्कृति बिल्कुल भिन्न हो गई। स्वतंत्रता और विभाजन के कुछ ही दिनों बाद भीषण दंगे शुरू हो गए। दिल्ली में हज़ारों लोग मारे गए और उनके घर-बार लूटकर जला दिए गए। दिल्ली से पाकिस्तान जाने वाले मुसलमानों की जगह पाकिस्तान से आए सिख और हिंदू शरणार्थियों ने ले ली।
शाहजहानाबाद में लावारिस मकानों पर कब्जे के लिए शरणार्थियों के झुंड घूमने लगे। कई बार उन्होंने मुसलमानों को भाग जाने और अपनी संपत्ति बेचने के लिए मजबूर भी किया। दिल्ली के दो तिहाई मुसलमान पलायन कर गए थे, जिससे लगभग चवालीस हज़ार मकान खाली हो गए। बहुत सारे मुसलमान पाकिस्तान जाने के इंतज़ार में काम चलाऊ शिविरों में रहने लगे। उस समय दिल्ली शरणार्थियों का शहर बन गई थी। दिल्ली की आबादी में लगभग पाँच लाख की वृद्धि हो गई, जबकि उन्नीस सौ इक्यावन में यहाँ की आबादी आठ लाख से कुछ ही ज़्यादा थी। ज़्यादातर लोग पंजाब से आए थे। वो शिविरों, स्कूलों, फौजी बैरकों और बाग बागीचों में आकर रहने लगे। उनमें से कुछ को खाली पड़े मकानों पर कब्जे का मौका मिल गया। बहुत सारे लोग शरणार्थी बस्तियों में रहने लगे। लाजपत नगर और तिलक नगर जैसी बस्तियाँ इसी समय बसी थीं। दिल्ली में आने वालों की जरूरतों को पूरा करने के लिए दुकान और स्टॉल खुल गए। कई नए स्कूल और कॉलेज भी खोल दिए गए। जो लोग यहाँ से गए थे, उनकी जगह आए शरणार्थियों की निपुणता और काम धंधे बिल्कुल अलग थे। पाकिस्तान जाने वाले बहुत सारे मुसलमान कारीगर छोटे मोटे व्यापारी और मजदूर थे। दिल्ली आए नए लोग Gramin, भूस्वामी, वकील, शिक्षक, व्यापारी और छोटे दुकानदार थे। विभाजन ने उनकी ज़िंदगी और उनके व्यवसाय बदल दिए थे। फेरी वालों, पटरी वालों, बढ़ई और लुहारों के तौर पर उन्होंने नए रोज़गार अपनाए। इनमें से बहुत सारे नए व्यवसायों में काफ़ी सफल भी रहे। पंजाब से आई विशाल टोलियों ने दिल्ली का सामाजिक परिवेश पूरी तरह बदल दिया। भोजन, पहनावे और कला के हर क्षेत्र में मुख्य रूप से उर्दू पर आधारित शहरी संस्कृति नई रुचियों और संवेदनशीलता के नीचे दब गई। चित्र ग्यारह। इसमें दिखाया गया है कि विभाजन के बाद हज़ारों लोग दिल्ली में बने शरणार्थी शिविरों में रहने लगे थे। पुराने शहर के भीतर। इस बीच पुराने शहर यानी शाहजहानाबाद का क्या हुआ? अतीत में मुगलों के जमाने की प्रसिद्ध नहरों से घरों में न केवल पीने का ताज़ा पानी आता था, बल्कि दूसरी घरेलू जरूरतों के लिए भी पानी मिल जाता था। 19वीं सदी में जल आपूर्ति और निकासी की इस बेहतरीन व्यवस्था को नजरअंदाज किया जाने लगा। कुओं और बावड़ियों की व्यवस्था अस्त व्यस्त हो गई। घरेलू कचरे की निकासी करने वाली धाराएँ भी क्षतिग्रस्त थीं। ये एक ऐसे समय की बात है जब शहर की आबादी लगातार बढ़ रही थी। टूटी फूटी नहरें इस तेज़ी से बढ़ती आबादी की ज़रूरत को पूरा नहीं कर सकती थीं। 19वीं सदी के आखिर में शाहजहानी नालियों को बंद कर दिया गया और खुली नालियों की नई व्यवस्था विकसित की गई।
जल्दी ही यह प्रणाली भी बोझ से चरमराने लगी। बहुत सारे अमीर लोगों को सड़क किनारे बहती नालियों और उफनते खुले नालों की बदबू परेशान करती थी। दिल्ली म्यूनिसिपल कमेटी एक अच्छी निकासी व्यवस्था पर पैसा खर्च करने को तैयार नहीं थी। तथापि उसी समय नई दिल्ली के इलाके में निकासी व्यवस्था पर लाखों रुपए खर्च किए गए। इस पृष्ठ पर है चित्र बारह। इसमें है दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया की दरगाह के पास बनी एक प्रसिद्ध बावड़ी।
पृष्ठ संख्या तिहत्तर।
हवेलियों का पतन। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दियों में मुगल कुलीन वर्ग भव्य हवेलियों में रहता था। उन्नीसवीं सदी के मध्य का नक्शा देखने पर ऐसी कम से कम सौ हवेलियाँ दिखाई देती हैं। ये चार दीवारी से घिरे दालान और झरनों वाली भव्य इमारतें थीं। चित्र तेरह। इसमें है उन्नीसवीं सदी के आखिर में दिल्ली का चांदनी चौक। एक हवेली में बहुत सारे परिवार रहते थे। खूबसूरत फाटक से भीतर जाने पर हवेली के अंदर आप एक खुले अहाते में पहुँच जाते थे। इसके चारों तरफ़ मेहमानों और कारोबारियों के लिए सार्वजनिक कमरे बने होते थे, जिनका सिर्फ़ पुरुष ही इस्तेमाल करते थे। भीतरी दालान और कमरे परिवार की औरतों के लिए होते थे। हवेली के कमरों का कई कामों के लिए इस्तेमाल होता था। उनमें फर्नीचर बहुत कम होता था। यहाँ तक कि 19वीं शताब्दी के मध्य तक भी कमर अल अदीन खान की हवेली में कई इमारतें थीं। उनमें गाड़ीवानों, तंबू लगाने वालों, यानी डेरवाल, मशालची, खातेदारों, क्लर्कों, घरेलू नौकरों के रहने का इंतज़ाम था। बहुत सारे मुगल अमीर ब्रिटिश शासन के समय इन विशालकाय इमारतों को संभालने की हालत में नहीं थे। फलस्वरूप हवेलियाँ बंटने लगीं। उनके हिस्सों को बेचा जाने लगा। हवेलियों के जो हिस्से सड़क पर खुलते थे, वहाँ दुकानें या गोदाम बन गए। कुछ हवेलियाँ नए उभरते व्यवसायी वर्ग के नियंत्रण में चली गईं। बहुत सारी उपयोग में न होने के कारण बेकार हो गईं। अमीर का अर्थ है कुलीन वर्ग का व्यक्ति। औपनिवेशिक बंगले इन हवेलियों से बिल्कुल अलग थे। ये बंगले एकल परिवारों के लिए बनाए गए थे, इसलिए उनमें एक मंजिल की ढलवां छत वाली इमारत होती थी। ये बंगले आमतौर पर एक या दो एकड़ के खुले स्थान पर बने होते थे। इनमें रहने, खाने और सोने के कमरे अलग थे। अगले हिस्से में एक लंबा बरामदा होता था। कई बंगलों में तीन तरफ़ बरामदा बनाया जाता था। रसोई घर, अस्तबल और नौकरों के क्वार्टर मुख्य मकान से अलग बनाए जाते थे। घर की देखभाल के लिए दर्जनों नौकर होते थे। परिवार की औरतें अक्सर दर्जियों या अन्य कारीगरों पर नज़र रखने के लिए बरामदे में बैठती थीं।
इस पृष्ठ पर है चित्र चौदह। इसमें है नई दिल्ली का एक औपनिवेशिक बंगला। पृष्ठ संख्या चौहत्तर। गतिविधि। दो बच्चों की Kalpana कीजिए। उनमें से एक हवेली में रहता है और दूसरा औपनिवेशिक बंगले में। अपने परिवार के साथ उनके संबंधों में क्या फ़र्क होगा? आप कौन से बच्चे की तरह जीना पसंद करेंगे? अपने सहपाठियों के साथ अपनी राय पर चर्चा करें और बताएँ कि आपने ये चुनाव क्यों किया। पृष्ठ संख्या पिछहत्तर। नगरपालिका योजना बनाती है। 1931 की जनगणना से पता चला कि पुराने शहर के इलाके में भयानक भीड़ है। यहाँ प्रति एकड़ 90 लोग रहते थे, जबकि नई दिल्ली में प्रति एकड़ केवल तीन लोगों का औसत था। पुराने शहर के बिगड़ते हालात के बावजूद उसका फैलना जारी रहा। पुराने शहर के निवासियों के लिए रॉबर्ट क्लार्क ने 1888 में लाहौर गेट सुधार योजना के नाम से एक विस्तार योजना तैयार की। इसके पीछे सोच ये थी कि यहाँ के निवासियों को पुराने शहर से अलग एक नए तरह के चौराहा बाज़ार की तरफ़ ढकेला जाए। इस चौराहे पर चारों तरफ़ दुकानों की Kalpana की गई थी। इस पुनर्विकास में सड़कों के लिए जाल वाली संरचना तय की गई। सभी सड़कों की चौड़ाई, आकार और स्वरूप एक जैसा होना था। मोहल्लों के निर्माण के लिए ज़मीन को एक जैसे टुकड़ों में बांट दिया गया था। इस नए स्थान को क्लार्कगंज का नाम दिया गया। यह कभी पूरा नहीं हो पाया और उसने पुराने शहर को भीड़ से आज़ाद कराने में कोई मदद नहीं की। यहाँ तक कि 1912 में भी इन नए स्थानों पर जलापूर्ति और निकासी व्यवस्था बहुत खराब थी। इस पृष्ठ पर है चित्र पंद्रह। इसमें है पुरानी दिल्ली की एक सड़क। दिल्ली सुधार ट्रस्ट का गठन 1936 में किया गया। इस योजना के तहत संपन्न लोगों के लिए दरियागंज दक्षिण जैसे इलाके बनाए गए। यहाँ पार्कों के इर्द गिर्द रिहायशी मकान बने। मकानों के भीतर निजता की नई सोच के हिसाब से जगह बंटी हुई थी। अब बहुत सारे परिवार या समूह साझा जगह पर नहीं रहते थे, बल्कि मकान के भीतर एक ही परिवार के विभिन्न सदस्यों के लिए अलग-अलग जगह होने लगी। पृष्ठ संख्या छिहत्तर। अन्यत्र। इस पृष्ठ पर चित्र 16 में दिखाया गया है नई दिल्ली का सचिवालय। इसी पृष्ठ पर चित्र 17 में दिखाई गई है दक्षिण अफ्रीका स्थित प्रिटोरिया शहर की यूनियन बिल्डिंग, जिसकी रूपरेखा बेकर ने तैयार की थी। अगर आप चित्र 16 और 17 को देखें तो पाएँगे कि इन दोनों इमारतों में भारी समानता है, लेकिन ये दोनों इमारतें बिल्कुल अलग-अलग महाद्वीपों की हैं। इस बात से क्या पता चलता है? दक्षिण अफ्रीका में हर्बर्ट बेकर।
1890 की दशक की शुरुआत में हर्बर्ट बेकर नाम का एक युवा अंग्रेज़ वास्तुकार काम की तलाश में दक्षिण अफ्रीका पहुँचा। यहीं बेकर की मुलाकात केप टाउन के गवर्नर सेसिल रोड से हुई, जिसने बेकर के भीतर ब्रिटिश Samrajya के प्रति प्यार और प्राचीन रोमन व यूनानी वास्तुशिल्प के प्रति प्रशंसा का भाव पैदा कर दिया। इसी पृष्ठ पर चित्र सत्रह में दिखाई गई है दक्षिण अफ्रीका स्थित प्रिटोरिया शहर की यूनियन बिल्डिंग, जिसकी रूपरेखा बेकर ने तैयार की थी। इसमें प्राचीन प्रतिष्ठित वास्तुशिल्प के तत्वों का इस्तेमाल किया गया था, जिनका बेकर ने नई दिल्ली स्थित सचिवालय भवन की योजना में भी इस्तेमाल किया। यूनियन बिल्डिंग भी नई दिल्ली स्थित सचिवालय भवन, जो कि चित्र 16 में दिखाया गया है, उसी की तरह एक पहाड़ी पर स्थित थी। क्या आपने ध्यान दिया कि सत्ता में बैठे लोग नीचे से ऊपर की ओर देखने की बजाय ऊपर से नीचे की तरफ़ देखना पसंद करते हैं? यूनियन बिल्डिंग और सचिवालय भवन दोनों को शाही दफ्तरों के लिए बनाया गया था। आइए Kalpana करें। मान लीजिए कि आप सन 1700 के आसपास शाहजहानाबाद में रहते हैं। इस अध्याय में दिए गए ब्यौरों के आधार पर उस जीवन के किसी एक दिन के अपने अनुभव लिखें। पृष्ठ संख्या सतहत्तर।
अभ्यास।
फिर से याद करें। एक, सही या गलत बताएँ। क, पश्चिमी विश्व में आधुनिक शहर औद्योगिकीकरण के साथ विकसित हुए। ख, सूरत और मछलीपट्टनम का 19वीं शताब्दी में विकास हुआ। ग, 20वीं शताब्दी में भारत की ज़्यादातर आबादी शहरों में रहती थी। घ, अठारह के बाद जामा मस्जिद में पाँच साल तक नमाज़ नहीं हुई। ना, नई दिल्ली के मुकाबले पुरानी दिल्ली की साफ़ सफ़ाई पर ज़्यादा पैसा खर्च किया गया। दो, रिक्त स्थान भरें। क, सफलतापूर्वक गुंबद का इस्तेमाल करने वाली पहली इमारत रिक्त स्थान थी। ख, नई दिल्ली और शाहजहानाबाद की रूपरेखा तय करने वाले दो वास्तुकार, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान थे। ग, अंग्रेज़ भीड़ भरे स्थानों को रिक्त स्थान मानते थे। घ, रिक्त स्थान के नाम से 1888 में एक विस्तार योजना तैयार की गई। तीन, नई दिल्ली और शाहजहानाबाद की नगर योजना में तीन फ़र्क ढूंढें। चार, मद्रास जैसे शहरों के गोरे इलाकों में कौन लोग रहते थे? आइए विचार करें। पाँच, शहरीकरण का क्या मतलब है? छह, अंग्रेज़ों ने दिल्ली में ही विशाल दरबार क्यों लगाया, जबकि दिल्ली राजधानी नहीं थी? सात, पुराना दिल्ली शहर ब्रिटिश शासन के तहत किस तरह बदलता गया? आठ, विभाजन से दिल्ली के जीवन पर क्या असर पड़ा? आइए करके देखें। नौ, अपने शहर या आसपास के किसी शहर के इतिहास का पता लगाएँ। देखें कि वो कब और कैसे फैला तथा समय के साथ उसमें क्या बदलाव आए हैं। आप बाजारों, इमारतों, सांस्कृतिक संस्थानों और बस्तियों का इतिहास दे सकते हैं। दस, अपने शहर, कस्बे या गाँव के कम से कम दस व्यवसायों की सूची बनाएँ। पता लगाएँ कि ये व्यवसाय कब से चले आ रहे हैं। इस सूची से इस इलाके में आए बदलावों के बारे में क्या पता चलता है। इसी के साथ ये पाठ समाप्त होता है।
अभी आप सुन रहे थे सामाजिक विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Hamare Ateet तीन, भाग एक। ध्वनि अंकन बटिलैंग लिंगदोह और शानू मुक्सीम। निर्माण तथा ध्वनि संपादन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi.